Hello friends, welcome to my YouTube channel LM Academy. CLIS के स्पेशल lecture में CLIS-011 paper code को हमने ऑलरेडी तीन lecture कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाके आप ज़रूर देखें। आज हमारा पेपर कोड BLI-011 का lecture नंबर फोर है। इसमें हम top 25 multiple choice question को डिस्कस करने वाले हैं, जो आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा telegram channel अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर लें, जिससे आप डेली के डेली lecture का pdf अवेल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को share करें, channel को subscribe करें और अपने दोस्तों को भी share करें। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का lecture. तो फ्रेंड्स, CLIS के स्पेशल lecture में हम आज पेपर कोड CLIS-011 को कंप्लीट करने वाले हैं। इससे पहले हमने ऑलरेडी तीन lecture कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाके आप ज़रूर देखें। आज हमारा lecture नंबर फोर है। आज हमने top 25 multiple choice question को डिस्कस करने वाले हैं, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। hindi मीडियम वाले स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे कि सर hindi में भी कराइए, तो इस lecture का pdf hindi में भी है। सबसे पहले वन से लेकर 25 तक English में उसके क्वेश्चन है, उसका नीचे आप जब pdf में नीचे जाएंगे तो आपको hindi में भी मिल जाएगा। यह pdf आप telegram channel से ज्वाइन कर सकते हैं, telegram channel ज्वाइन करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं और देखते हैं, एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, book selection is based on. तो बुक सिलेक्शन किस पे बेस्ड होता है? तो इसके ऑप्शन हैं A book size, B book content, C book reviews, D book price. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा बुक कंटेंट। मैंने ए बी सी डी ये सब लिखना उचित नहीं समझा क्योंकि काफ़ी टाइम लगता है टाइप करने में, टाइम भी नहीं होता है और आपको कंटेंट भी देना होता है। तो मैंने ए बी सी डी करके ऑप्शन नहीं दिया है, बस टाइप कर दिया है ऑप्शन को। आप समझ जाइएगा कि ए बी सी डी करके है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा पहले का बी हो जाएगा बुक कंटेंट।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। Librarian day in India is celebrated on. तो लाइब्रेरियन डे इंडिया में कब सेलिब्रेट किया जाता है? इसके ऑप्शन है A twelfth August, B twelfth September, C eighth July और डी है एट्थ ऑफ अक्टूबर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, ट्वेल्थ अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है लाइब्रेरियन डे इंडिया में। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट कवर। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट क्या कवर करता है? तो इसके ऑप्शन है A trademarks, B patent, C copyright और डी है ऑल ऑफ द अबव। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। जैसा कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी आपको बताया था कि अगर आपके क्वेश्चन में ऑल ऑफ द अबव आया जाए तो maximum 99% all of the above ही करेक्ट होता है। अगर आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो डेफिनेटली आप ऑल ऑफ द अबव को टिक कर सकते हैं। अगर आपको आ रहा है तो उसके हिसाब से देख लीजिएगा, तो आपको आएगा तो ऑल ऑफ द अबव तो आपको समझ में आ जाएगा कि all of the above correct है। अगर आपको बिल्कुल नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं पता कि क्या आंसर होगा, तो अगर ऑल ऑफ द अबव है तो आप उसको टिक कर सकते हैं। अगर आपके एग्जाम में ट्रू और फॉल्स के क्वेश्चन आते हैं कि क्या ट्रू है कि फॉल्स है, जैसे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ जाएंगे और उसमें देगा कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, तो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है, आपको अटेम्प्ट करना ही है, उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना ही है, तो आप ट्रू करके आइएगा। अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप इजीली समझ सकते हैं कि आंसर ट्रू होगा या फॉल्स होगा, लेकिन आपको कुछ नहीं आ रहा है तो आप ट्रू करके ही आइएगा। 99% ट्रू ही करेक्ट होता है, 99 नहीं लेकिन 95% तो ट्रू ही करेक्ट होता है। तो ये दो चीज़ें आप ध्यान से याद रखिएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number four, who is the father of library and information science in India? तो कौन है father of library and information science India में? तो इसके ऑप्शन है A Ramesh Ranganathan, B Ranganathan, C Ranganathan Mishra और डी है एस आर रंगनाथन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एस आर रंगनाथन है हमारे father of library and information science in India. आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number five, which of the following is the national library of India? तो इसमें से कौन सा नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया है? तो इसके ऑप्शन हैं A public library Alipore Kolkata, B Delhi public library, C Raja Ram Mohan Roy library foundation और डी है documentation research and training centre. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ए हो जाएगा, पब्लिक लाइब्रेरी अलीपुर कोलकाता, ये हमारा है नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, which of the following does not form part of four broad categories oblique types of library. तो इसमें से कौन सा फोर ब्रॉड कैटेगरीज में नहीं है ये पूछ रहा है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि आप जब भी क्वेश्चन पढ़ रहे हैं ना तो उसमें नॉट वाला ज़रूर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं कि उसमें पढ़ेंगे which of the following is four broad categories या टाइप्स ऑफ Libraries, तो इसमें उनको पहला ही दिख जाएगा कि एकेडमिक लाइब्रेरी, उनको लगेगा सही है, वो टिक करके आगे बढ़ जाएंगे, जबकि उनका क्वेश्चन गलत हो जाएगा क्योंकि वो नॉट को ध्यान से पढ़ते ही नहीं है। हम भी पहले मिस्टेक करते थे कि नॉट को नहीं पढ़ते थे और करेक्ट करके चले। इसमें एकेडमिक लाइब्रेरी भी करेक्ट है, पब्लिक लाइब्रेरी भी करेक्ट है और स्पेशल लाइब्रेरी भी करेक्ट है। तो अगर हमने नॉट को ध्यान नहीं दिया तो हमको जो पहले दिखेगा, जैसे हमको दिख गया एकेडमिक लाइब्रेरी दिख गया, तो सबसे पहले मैं एकेडमिक लाइब्रेरी को टिक कर दूंगा क्योंकि ये सही है और आगे बढ़ जाऊंगा। जबकि पूछ रहा है कि not form पूछ रहा है कि कौन सा नहीं है, तो इसमें जो करेक्ट हो जाएगा हमारा जनरल लाइब्रेरी करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven, what is a virtual library. तो वर्चुअल लाइब्रेरी क्या है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा बी हो जाएगा, library that does not exist in real life and consist of material organise in virtual space using computer networks. तो ये हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। इसके चारों ऑप्शन को मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, काफ़ी बड़े बड़े ऑप्शन हैं, आपका टाइम वेस्ट होगा। तो इसका जो करेक्ट हो जाएगा वर्चुअल लाइब्रेरी क्या होता है, तो ये बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। S R Ranganathan formulated how many laws of library science. तो एस आर रंगनाथन ने कितने तरह की Library science को फॉर्मुलेट किया था? तो इसके ऑप्शन से A seven, B nine, C four और डी फाइव। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फाइव। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number eight, which among the following is the first life first law of library science. तो इसमें से कौन सा पहला लॉ है, नियम है Library science का? तो इसके ऑप्शन से A save time of the user, B है लाइब्रेरी is growing organism, और सी है बुक are for use, और डी है एवरी बुक इट्स रीडर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा book are for use. First law of library science हमारा है book are for use, C correct हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा नाइन है, what is the simple book. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कि सिंपल बुक क्या है, तो सिंपल बुक हमारा it treatment of subject is continuous and written by one और मोर देन वन ऑथर्स। तो ये हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं, एल्मनक इज। तो एल्मनक क्या है? इसके ऑप्शन है reference book, B similar to year book, C based on statistical data from government sources और डी ऑल ऑफ the above. तो यहाँ भी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number eleven, Which of the following classification system are commonly used in Indian libraries? तो इसके ऑप्शन है universal decimal classification, Dewey decimal classification, colon classification scheme. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, both B and C, Dewey decimal classification और colon classification scheme both are correct. आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 12। The National Science Library and the National Medical Library both are located. तो नेशनल साइंस लाइब्रेरी और नेशनल मेडिकल लाइब्रेरी कहाँ लोकेटेड है? तो इसके ऑप्शन हैं A Chennai, B Bengaluru, C New Delhi और डी कोलकाता। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, न्यू दिल्ली। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 13। Academic libraries are those that serve student in. तो एकेडमिक लाइब्रेरी जो स्टूडेंट को सर्व करता है वो क्या है? तो इसमें से कौन सा होगा? तो इसके ऑप्शन से A universities, B college, C schools और D all of the above. तो इसमें भी ऑल ऑफ द अबव दिया है, इससे पहले वाले क्वेश्चन में भी ऑल ऑफ द अबव था, तो ये भी all of the above correct हो जाएगा। यूनिवर्सिटीज़ में भी होता है, कॉलेज और स्कूल सब में, तो ऑल ऑफ द अबव करेक्ट है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 14। International library day is celebrated on. तो इंटरनेशनल लाइब्रेरी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? इसके ऑप्शन हैं A eight of August, B eight July और सी एट सितंबर और डी एट अक्टूबर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एट सितंबर हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा। इंटरनेशनल लाइब्रेरी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? 8 सितंबर को, 8 सितंबर को। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 15। Arrange the steps in classifying documents in sequential order. तो इसको अरेंज करना है सिक्वेंशियल ऑर्डर में। ए है हमारा एक्सप्रेसिव टाइटल, बी है कैनॉल टाइटल, सी है एनालाइज टाइटल, डी है ट्रांसफॉर्म टाइटल। तो इसके, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए बी सी डी हो जाएगा, यानी पहला ही करेक्ट हो जाएगा, ये पहले से ही सिक्वेंशियल ऑर्डर में अरेंज्ड है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। Who developed the Indian citation index ICI? ये भी पूछ सकता है कि आईसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इंडियन साइटेशन इंडेक्स होता है। तो इसमें पूछ रहा है कि who developed the Indian citation index, यानी आईसीआई को किसने डेवलप किया था। तो इसके ऑप्शन है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली, बी है डीआरटीसी बेंगलोर, सी है नॉलेज फाउंडेशन और डी है लारिस। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा नॉलेज फाउंडेशन। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 17, what type of bibliography is Indian national bibliography. तो इसके जो ऑप्शन हैं A textual, B analytical, C descriptive और डी है एनुमरेटिव। तो ये इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा एनुमरेटिव। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं, which department of government of India deal with public library. तो कौन सा डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पब्लिक लाइब्रेरी को डील करता है? तो इसके ऑप्शन हैं A department of tourism, B department of education, C department of culture और डी है हमारा department of law and justice. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डिपार्टमेंट ऑफ कल्चर इसको डील करता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 19, which of the following is the permanent record of library. तो इसमें से कौन सा परमानेंट रिकॉर्ड है लाइब्रेरी का? इसके ऑप्शन से A catalogue, B shelf list, C stock register और डी है एसेशन रजिस्टर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एसेशन रजिस्टर हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 20, Khuda Bakhsh Oriental Public Library is situated at. तो ये कहाँ पे है खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी? तो इसके ऑप्शन से A Kolkata, B Bhubaneswar, C Lucknow, D Patna. तो ये पटना में है खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 21, dictionary is placed in which part of library. तो इसके ऑप्शन से A research section, B reference section और सी है लिटरेचर सेक्शन और डी है आर्ट सेक्शन। तो डिक्शनरी कहाँ प्लेस किया जाता है, किस पार्ट ऑफ लाइब्रेरी में प्लेस किया जाता है? तो रेफरेंस सेक्शन में डिक्शनरी को रखा जाता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 22, routing is use for. तो राउटिंग किस लिए यूज करते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेंटेनेंस ऑफ पीरियोडिकल्स के लिए। तो 22 का कौन सा करेक्ट होगा हमारा? बी करेक्ट हो जाएगा, मेंटेनेंस ऑफ पीरियोडिकल्स। राउटिंग किसके लिए यूज होता है? मेंटेनेंस ऑफ पीरियोडिकल्स के लिए। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 23, library is a. तो लाइब्रेरी क्या है? इसके ऑप्शन है A social agency, B educational agency, C economic agency और डी है टेक्निकल एजेंसी। तो लाइब्रेरी जो हमारा है सोशल एजेंसी है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, सोशल एजेंसी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 24, what does academic library consist. Academic library consist क्या करता है? इसके ऑप्शन से ए यूनिवर्सिटी, बी स्कूल और C college, D all of the above. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है question number twenty five, what does N P A C stand for? तो एन पी ए सी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसके ऑप्शन से A national process of assessing cards, B है national programme for acquisition of codes, और सी है national programme for acquisition and cataloguing, और डी है national performance assessment of companies. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एन पी ए सी का फुल फॉर्म हो जाएगा हमारा सी हो जाएगा, national programme for acquisition and cataloguing. तो ये हमारे top 25 multiple choice question थे। अगर hindi मीडियम वालों की बात की जाए तो hindi मीडियम वाले बिल्कुल टेंशन ना ले, इसके नीचे ही hindi मीडियम में पूरा pdf पड़ा हुआ है। तो आप telegram channel जो LM Academy है वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ये hindi मीडियम वालों के लिए हो जाएगा। सारे ही आंसर सेम है। जैसे भारत में लाइब्रेरियन दिवस कब मनाया जाता है, तो उसके ऑप्शन है ट्वेल्थ अगस्त, ट्वेल्थ सितंबर, एट जुलाई, एट अक्टूबर, तो ट्वेल्थ अगस्त करेक्ट हो जाएगा। जो आंसर English में है वो hindi में हो जाएगा। बस आपका hindi वालों के लिए नीचे दिया हुआ है pdf में और English वाले को ऊपर दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज, आज आप लोगों का एग्ज़ाम है तो उसके लिए ऑल द बेस्ट। अच्छे से एग्ज़ाम कीजिएगा। ट्रू फॉल्स आए तो ट्रू करिएगा और ऑल ऑफ द अबव आए तो ऑल ऑफ द अबव कर सकते हैं। अगर आपको नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी आप पढ़े नहीं हैं, आपको पता नहीं है कि क्या आंसर होगा, तो ऑल ऑफ द अबव कर सकते हैं। मैक्सिमम टाइम करेक्ट ही होता है और ट्रू फॉल्स में ट्रू को कर सकते हैं। तो आपका एग्ज़ाम है आज, उसके लिए ऑल द बेस्ट। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।